Hello friends, so welcome you all to the next lecture of Python series. जैसा मैंने आपको कमिट किया था कि आज हम लोग प्रैक्टिकल सेशन पे बात करेंगे, क्योंकि थ्योरेटिकल हम सा, बहुत सारी चीज़ें पढ़ते जा रहे हैं, लेकिन सर ये प्रैक्टिकली इंप्लीमेंटेशन हो रही है नहीं हो रही है। अगर आप में से प्रैक्टिकल सेशन आप साथ में चल रहे हैं, मतलब अगर आप लोग प्रैक्टिकल कर रहे हैं that is well and good, लेकिन एटलीस्ट आप इस प्रैक्टिकल सेशन के बाद थोड़े से कॉन्फिडेंट हो जाएँगे कि यस, जो भी हम बोर्ड पे देख रहे हैं वो प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट होता है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं इनपुट मेथड के बारे में। इनपुट के अलावा प्रिंट मेथड में हमने अलग-अलग फॉर्मेट देखे थे, फॉर्मेटेड स्ट्रिंग के बारे में हम लोगों ने बात की थी। तो इसके अलावा लेट्स सी इफ एल्स के बारे में भी बात करेंगे, आइडेंटिटी ऑपरेटर का कॉन्सेप्ट हम देखेंगे। Okay, so let start one by one. लेकिन बिफोर दैट प्लीज वीडियो को शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन बटन पे क्लिक कर दीजिए और सबको बेनिफिट लेने दीजिए, ठीक है। फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए वीडियो को, सो दैट ही और she will also get benefited, right. अब यहाँ पर आप समझना कि यदि मुझे पाइथन के प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन को परफॉर्म करना है तो मैंने आपको लास्ट लेक्चर पाइथन का इंस्टॉलेशन पूरा बहुत अच्छे से बता दिया था। इवन हमने एक सिंपल सा प्रोग्राम भी रन करके देख लिया था। लेकिन आप में से कोई भी अभी अगर आप लोग परफेक्ट हैं देन इट इज ओके, लेकिन अगर आप बिगिनर हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा अभी आप आगे के एडिटर के बारे में ना सोचें, मेरे साथ चलिए, मैं आपको बिल्कुल आगे के एडिटर पाईचार्म और जुपिटर के बारे में भी बताने वाला हूँ, राइट। लेकिन at least as a beginner आप शुरुआत के 10 से 20 प्रोग्राम नोटपैड या आईडीएलई को यूज करें। हमने दोनों का कॉन्सेप्ट देखा था, मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ पाइथन आईडीएलई, राइट। तो I just open this IDLE and I go to this new file और यहाँ पर हम देखते हैं how to read data in single line, कि सिंगल लाइन डेटा कैसे रीड करना है। लेकिन एक चीज और, प्रैक्टिकली अब हम कुछ नई चीजें भी देखेंगे यहाँ पे, आप समझना। जैसे अगर मुझे कोड कमेंट करना है, मतलब कोड कमेंटिंग क्या होती है, यदि आप कोई कोड लिख रहे हैं and you want that that code will not be the part of a program, मतलब मुझे वो कोड को प्रोग्राम का पार्ट नहीं रखना है। जैसे मैं यहाँ पर एक हेडिंग देना चाहता हूँ, this is a testing program for input, है ना। एक हेडिंग दे दी मैंने ताकि कभी भी इस प्रोग्राम को मैं देखूँ तो मुझे एटलीस्ट समझ में आ जाए कि ये प्रोग्राम मैंने किस चीज के लिए लिखा है। ओके, अब यदि मान लो मैं इसके बाद चलो प्रोग्राम लिख देते हैं अपन, तो हमने स्प्लिट मेथड देखी थी, उसी को अपन अप्लाई करके देखते हैं। क्या लिखा था हमने, A comma B input enter two number, ठीक है, enter two number dot split, enter two number dot split, मतलब it's a testing program for input in single line, समझ रहे हैं। तो स्प्लिट मेथड हमने इसीलिए पढ़ी थी। अब अगर आप स्प्लिट में कुछ भी नहीं देंगे तो याद है मैंने आपको बताया था your data will split by space. तो लेट्स ट्राई दिस। और ये एक चीज और देखते हैं जो मैंने आपको बोला था कि इनपुट मेथड जो भी डिफॉल्ट डेटा आपको देगी that is the form of string, और स्ट्रिंग को अगर मैं जोड़ूँगा तो दिस इज कॉन्केटिनेशन। तो ये भी प्रूफ हो जाएगा कि इनपुट मेथड का जो रिटर्न वैल्यू है वो आपको स्ट्रिंग मिलता है, ठीक। लेट्स चेक, Save this. अब इसके लिए मैंने आपको बोला था if you remember कि आप अपना एक फोल्डर बना लें और सारे प्रोग्राम अपने फोल्डर में रखें, जैसे मैंने ये बना लिया है और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ इसको टेस्ट, सपोज टेस्ट वन के नाम से इसको सेव कर लेते हैं। आपके, आप प्रोग्राम को किसी भी नाम से सेव कर सकते हैं, that is your wish. Okay, अब मैं इसको रन करता हूँ यूजिंग F5। तो ये रन का ऑप्शन यहाँ पर भी आ रहा है एंड शॉर्टकट is F5। अब देखो आप, जैसे ही मैंने इसको रन किया ये ऊपर लाइन ने एग्जीक्यूशन में एरर दे दी, क्योंकि अब यदि मैंने ये हेडिंग लिखी है तब भी कंपाइलर इसको एग्जीक्यूशन का पार्ट मान रहा है। Got it? तो यदि मैं चाहता हूं कि this line will not going to be execute but I I keep this line in my code, तो जस्ट राइट हैश। ये जो हैश होता है इसको पाइथन में हम बोलते हैं comment, and it's a single line comment, it's a single line comment. Okay, तो ये हमने लिख दिया hash, this is the testing program for input in single line. Okay, now when I run this, अब मैं अगर इसको रन करता हूं, ठीक, तो ये मैसेज मुझे मिला। अब देखो आप, अगर आपने स्प्लिट मेथड को यूज किया है और अगर आप डेटा इस तरीके से एंटर करोगे जैसे मैं करके आपको बता रहा हूं, no doubt it's an error कि आपने 12 के बाद एंटर बटन प्रेस कर दिया and it is an error, value error, not enough value, क्योंकि आपने स्प्लिट मेथड अगर यूज की है तो एटलीस्ट मतलब आपको डेटा सिंगल लाइन में लिखना है, क्योंकि आपने दो इनपुट लिए हैं और आपने स्प्लिट करने के लिए बोला है on a single line, right. तो इसीलिए फिर से हम इसको रन करते हैं, वापस से फाइल में आते हैं, रन this, और यहां पर मैंने लिखा फिर से 12 space 10 and then I get the result 1210। अब ये 1210 क्यों आया? क्योंकि सी this one, ये जो वैल्यू है ये मैंने कॉन्केट करी है ना, मतलब ये कॉन्केटिनेशन है क्योंकि इनपुट आपको मिल रहा है स्ट्रिंग फॉर्मेट में। एंड if you remember मैंने आपको बोला था अगर आपको इनपुट दोनों वैल्यू सिंगल लाइन में लेना है और इनपुट भी इंटीजर चाहिए, मतलब read the data, read the input in single line, right. तो हमने एक मैप का कॉन्सेप्ट देखा था, है ना, मैंने यहाँ पर लिखा था मैप, जिसको हम आगे पढ़ने वाले हैं अभी आगे, बट फिलहाल अभी हम इसको जस्ट यूज करते हैं मैप, ठीक। Now just check this program. अब मैं इसको सेव करता हूँ and I run this, again it ask me. अब मैंने लिखा 12 space 10, so I get the result 22 here. मतलब now I read the data in integer format. अब जो डेटा रीड हुआ है वो इंटीजर डेटा रीड हुआ है। Got it? तो प्रैक्टिकली आप चीजों को जब तक चला के नहीं देखेंगे तब तक आप प्रैक्टिकली कॉन्फिडेंट नहीं होंगे, क्योंकि बोर्ड पे लैंग्वेज समझ में नहीं आती है, ठीक है। सी this one. अब यदि मैं चाहता हूं कि यही स्प्लिट मुझे किसी पर्टिकुलर कैरेक्टर से करना है, तो मैंने यहां पर सिंगल कोट में सपोज कॉमा लिख दिया, whatever the character you want, मैंने लिखा हुआ है कॉमा, ठीक। And then again I run this. अब मैंने यहां पर लिखा मान लो 12, तो अब मुझे कॉमा कंपलसरी लगाना है, 12 comma 10 and result is 22। Got it? तो समझ में आया कैसे हम डेटा को स्प्लिट कर रहे हैं।
अब कॉमा की जगह आप कोई और भी कैरेक्टर यूज कर सकते हैं, वो आपकी अपनी चॉइस है, ठीक। लेकिन जनरली हम अगर single line comment, single line data read करते हैं तो mostly we are using comma, ठीक। अब मैं इसको कमेंट करता हूं and I can write some another code, मतलब मैं एक ही पेज पे कोड लिख के बता रहा हूं आपको। अब याद है मैंने आपको एक प्रोग्राम बताया था और मैं कोशिश करूंगा कि हम उसी एग्जाम्पल को प्रैक्टिकल में कंसिडर करें जो हमने बोर्ड पे पढ़े हैं। और आप में से अगर कोई लोग डायरेक्टली इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, पहले आप इसके प्रैक्टिकल सेशन को अटेंड कर लें सो that आप चीज़ों को आसानी से समझ पाएंगे, ठीक है। क्योंकि आप डायरेक्टली अगर थ्योरी बिना पढ़े अगर प्रैक्टिकल देखोगे तो आपको समझ में ही नहीं आएगा, क्योंकि मैंने बहुत सारा एक्सप्लेनेशन थ्योरी क्लास में किया हुआ है। ओके, सो लेट्स टेक, अगर मान लो मैं यहाँ पर लेता हूँ वेरिएबल, मतलब हम बात करते हैं फॉर्मेटिंग की, ठीक। तो फॉर्मेटिंग के लिए चलो इसी प्रोग्राम को देखते हैं। यदि मैंने बोला this are the two number और अब मुझे इसका एडिशन प्रिंट करना है, लेकिन कुछ फॉर्मेटिंग करके, ठीक। तो सी this one, यहां पर मैंने लिखा c equal to a plus b, okay, and print addition is percentage d. याद है ये समझ में आया? Percentage d, addition is percentage d and percentage d is percentage d. Addition of, मुझे आउटपुट क्या चाहिए, जो दो नंबर में दूंगा, मान लो अगर मैंने दो नंबर दिए 50 एंड 20, तो मुझे आउटपुट आउटपुट चाहिए addition of 50 and 20 70। We already discuss this concept in the theory class. तो इसके बाद मुझे क्या करना है, कॉमा परसेंटेज ब्रैकेट में a comma b comma c, sorry there is no comma, ठीक है। Directly you can write addition of percentage d, तो first percentage d will print the value of a, second percentage d will print the value of b, and third percentage d will print the value of c. This is what formatting of the string in Python. कि जब भी आपको Python में string formatting करना है, so we'll go for this concept. Let's try, save it. ठीक, suppose if I enter 20 comma 10, addition of 20 and 10 is 30. See this one, addition of 20 and 10 is 30. आई बात समझ में? ठीक है, तो कैसे आपको स्प्लिट करना है, कैसे आपको फॉर्मेटेड वे में डेटा प्रिंट करना है, I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे हम डेटा को फॉर्मेटेड वे में प्रिंट करेंगे। Sorry by mistake I close the IDLE. ठीक, सी this one. तो अब ये तो हमने बात की फॉर्मेटिंग की, ओके, लेकिन इसके अलावा मतलब मैं एक एक एग्जांपल आपको बता रहा हूं। Now you can run the code as per your requirement, ठीक है। ये अभी हम एक एक करके एग्जांपल देख रहे हैं। इसके अलावा मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था जहां पर हमने बात की थी सेपरेट और एंड की, है ना, मतलब you can separate your data और you can and, मतलब एंड आपको किससे करना है, ठीक है। जैसे यदि मान लो मैंने लिखा है यहाँ पे we have a two variable, a equal to suppose hundred, b equal to suppose two hundred and c equal to suppose three hundred, ठीक है, तीन वेरिएबल है and we have three data. यदि मैंने ऐसा लिखा print value, value is a comma b comma c, फिलहाल अगर मैं इस तरीके से लिखता हूँ value is a comma b comma c, okay, and I just save this and run it. मुझे आउटपुट क्या मिल रहा है, हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड। लेकिन मैं चाहता हूं कि मुझे इन वैल्यूज के बीच में कुछ सेपरेशन चाहिए। तो याद है मैंने आपको सेपरेशन के लिए एक ऑप्शन बताया था, in print method we have an option called separate, ठीक है, we have an option called separate equal to colon, ठीक। लेट्स चेक, ये देखो आप, this is what separation, separate equal to colon से क्या हुआ, जो वैल्यूज आई उनके बीच में क्या आ गया, सेपरेशन। ये कॉलन की जगह आप कुछ भी लिख सकते थे, मतलब अगर आप चाहते हैं कि जो आपकी वैल्यू प्रिंट हो रही है, आपको समझ में आया, जब तक मैंने सेपरेशन नहीं लिखा था तब तक आपको रिजल्ट कैसे मिल रहा था, लेट्स सी, अगर आपने सेपरेट नहीं किया you will get hundred, two hundred, three hundred, but after separation अगर मैंने सेपरेशन लिख दिया so I get the value hundred colon two hundred colon three hundred. ये पढ़ा है हमने, डोंट वरी, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ डायरेक्ट प्रैक्टिकल के पहले एक बार थ्योरी लेक्चर जरूर देख लें आप। ऐसे ही मैंने एक कॉन्सेप्ट आपको बताया था एंड, एंड इक्वल टू, आपको एंड किससे करना है तो आप एंड में कोई भी एक कैरेक्टर लिख सकते हैं, जो भी आपको मैसेज देना है। मान लो मैंने लिख दिया ये एंड विथ स्टार, ठीक है, I want to end this value with star, ठीक, तो ये एंड में स्टार आ गया, you will get star in end, got it. तो ये छोटे छोटी चीजें अगर आप प्रैक्टिकल करके देख लेंगे तो आप लोगों को एटलीस्ट समझ में आ जाएगा कि yes in Python the code will execute perfectly. Similarly मैंने आपको प्रिंट मेथड में बताया था कि यू कैन यूज, जैसे मैंने लिखा मान लो DataFlair, है ना, मतलब ये फिर से इसको भी देख लो, कुछ डिफरेंट कॉन्सेप्ट है, that's why DataFlair multiplied by ten, याद है पढ़ा था ये multiplication operator with string, DataFlair multiplied by ten will get result DataFlair, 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 multiple time you will get the same result. तो this is what print statement. Input statement हमने देखा, फॉर्मेटिंग का मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया कि how to format the data. तो कभी भी आपको लगता है कि आपको अपने रिजल्ट की फॉर्मेटिंग करना है या डेटा इनपुट लेना है, ठीक, सिंगल लाइन पे इनपुट लेना है, so you can read the data in single line, ठीक। ऐसे ही हमने एक और कॉन्सेप्ट देखा था, if you remember, format, string format, है ना, वही एग्जाम्पल लेता हूं मैं। देखो आप, मैं कोड कमेंट करते जा रहा हूं ताकि बार-बार मुझे नई फाइल ना बनानी पड़े। आप हर प्रैक्टिकल के लिए नई फाइल भी ले सकते हैं, ठीक।
याद है एग्जाम्पल जहाँ पर हमने लिया था roll number equal to hundred, है ना, नेम इक्वल टू सपोज मैंने लिख दिया विवेक, ठीक, and <clears throat> age equal to suppose मैंने लिख दिया thirty five. Roll number equal to hundred, name equal to Vivek, age equal to thirty five. Suppose ये वैल्यू है and I want to print this value in formatting, मतलब मुझे स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग करना है। ओके, तो आपको याद है हमने कुछ ऐसा पढ़ा था S T R equal to, एक वेरिएबल आप लीजिए S T R, theory class पढ़ी है हमने, डोंट वरी, वहाँ पर सब एक्सप्लेनेशन है। मैं चाहता हूँ मुझे आउटपुट चाहिए name is and there is a place holder, मतलब यहाँ पर मुझे रोल नंबर की वैल्यू चाहिए। अभी मैं आपको डेटा इनपुट लेके भी ये कॉन्सेप्ट बताता हूँ, डोंट वरी। अभी तो पहले एक बार हम ये देख लें, नेम is ये प्लेस होल्डर एंड मान लो नेम इज के बाद मैंने लिखा and, sorry first one is roll number, तो यहाँ लिख देते हैं roll number, roll number is, ठीक है, and there is a place holder. मतलब जब आपको बीच में कहीं वैल्यू इंसर्ट करना है, if you want to insert the data in in between the string, अगर आपको बीच में कहीं डेटा इंसर्ट करना है, ठीक है, तो इट्स क्वाइट डिफिकल्ट कि आप बीच में डेटा कैसे इंसर्ट करोगे, क्योंकि कॉमा लगा के सेपरेशन नहीं कर सकता ना, ये स्ट्रिंग यहाँ कंप्लीट करिए, तो that will go for this place holder concept. तो फिर हम ये प्लेस होल्डर कॉन्सेप्ट को देखते हैं। तो आप देखो मैंने अगर लिखा roll number is place holder, name is place holder and age is, and then again place holder. अब इन तीनों प्लेस होल्डर को मैं, मुझे क्या करना है, फॉर्मेट, ठीक है। तो ये आपकी एस टी आर है। अब मैं यहाँ पर तो सेम लाइन पे भी आप लिख सकते हैं, और you can write down S T R dot format, S T R dot format. अब किसको किससे रिप्लेस करना है, तो आपने अगर कोई सीक्वेंसिंग नहीं दी है प्लेस होल्डर में, तो आप जो भी वैल्यू यहाँ फर्स्ट लिखेंगे वो फर्स्ट से रिप्लेस हो जाएगी, सेकेंड वैल्यू सेकेंड से रिप्लेस हो जाएगी, जैसे मैंने फॉर्मेट में लिखा R N O comma name comma age, got it, R N O comma name comma age, so that this roll number replaced with first one, name is replaced with second one and age is replaced with third one. Let's see, check कर लेते हैं इसको एक बार। Okay, sorry, I, I didn't print the data, that's why. अगर इसको प्रिंट करेंगे तभी तो आउटपुट मिलेगा ना। I'll just directly print it. Print. So this one, roll number is 100, name is Vivek, age is 35. Got it? और यदि मान लो आपने यहाँ लिख दिया 0, 1 एंड 2, तो फिर भी ये वही सीक्वेंस फॉलो करेगा, क्योंकि 0 का मतलब है the first parameter replace with this one, second parameter replace with this one and third parameter replace with this one. तो अब क्या होगा, जो पहली वैल्यू है वो रिप्लेस होगी 0 से, तो अभी भी आउटपुट आपको सेम मिलेगा। See this one, roll number is this. लेकिन आप देखो यहाँ पे, यदि मान लो मैंने थोड़ा सा मैं स्पेस दे देता हूँ so that will get the proper result. यदि देखो आप गलत, अब मैंने अगर मान लो यहाँ पर लिख दिया नेम एज, ठीक है, कॉमा आर एन ओ, तो अब मेरा रिप्लेसमेंट कैसे होगा पता है? पहली value zero replace with name, age replace with, sorry name replace with roll number, age replace with name and roll number replace with age, मतलब सब मिक्स हो जाएगा क्योंकि मैंने अब यहाँ पे इंडेक्स नंबर लिख दिए हैं। I write an index number, got it? ठीक, तो सी दिस वन, ये देखो आप रोल नंबर की जगह आ रहा है, roll number is Vivek, name is 35, age is 100, तो everything is mix up. Reason समझ में आया? रीजन इज दैट जब आपने जीरो लिखा है तो वो पहले को मान रहा है first index number, second is and third one is this. Clear है? तो I hope you guys can understand this concept. और एक और मैंने आपको बताया था, आप उसको भी टेस्ट करके देख सकते हैं, जहां पर हमने पैरामीटर के नाम दे दिए थे, R N equal to this, है ना, एज इक्वल टू दिस, तो आप you can just check it out. तो this is how you can use input and output method in Python, जो कि अभी हम बिगिनिंग लेवल की बात कर रहे हैं। लेटर ऑन चीजें और बदलेंगी तो हम चीजों को आगे और डिटेल में देखेंगे, जब हम लिस्ट की बात करेंगे, जब हम टुपुल की बात करेंगे, जब हम कलेक्शन डेटा की बात करेंगे, so the things will be different, ठीक है। But till now I hope you guys can understand this. तो ये अभी हमारा जो प्रैक्टिकल सेशन था ये इनपुट को लेके था, जहां पर हमने इनपुट आउटपुट को लेके प्रैक्टिकली कॉन्सेप्ट की बात की है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम फिर कुछ नए प्रैक्टिकल सेशन को लेके आते हैं, जहां पर हम आइडेंटिटी ऑपरेटर की बात करेंगे, <clears throat> जहां पर हम if else conditions की बात करेंगे। ऐसे धीरे छोटे-छोटे प्रैक्टिकल सेशन में आपके लिए लाता रहूंगा, ताकि आपको अगर प्रैक्टिकल में कोई भी इश्यू आ रहा है so that you can easily resolve it. Okay, चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much and please video को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन बटन पर क्लिक करिए। Thank you.